नमस्कार साथियों, आप सभी को विभाग का आदेश मिल ही गया होगा कि जो हमारी सेट की परीक्षाएँ कैंसिल हो गई थी वो पंद्रह फरवरी से ली जानी है और वो परीक्षाएँ avsar app पर ऑनलाइन मोड से ही ली जाएंगी। ग्यारहवीं और बारहवीं की जो परीक्षा है वो ऑफलाइन मोड से होगी और बाकी सभी क्लासेस की परीक्षा जो है वो ऑनलाइन मोड से avsar app पर ही ली जाएंगी। अभी विभाग का एक आदेश और आया है कि जो ऐप आपने डाउनलोड की हुई है वो हमारी पुराने वर्जन की ऐप है, उस पर हमारी सेट की परीक्षाएं नहीं होगी। डिपार्टमेंट ने ऐप को अपडेट करने का आदेश दिया है कि वी वन पॉइंट सेवन वर्जन की जो ऐप है उसी पर हम हमारी ऑनलाइन परीक्षाएं दे पाएंगे। अब सबसे पहले आपको उस ऐप को अपडेट करना होगा। उसके लिए भी मैंने वीडियो बनाई है कि ऐप को कैसे अपडेट करें। उसका जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा, वहां से जाकर आप वीडियो को देख सकते हो। अब इस वीडियो में ये, मैं तुम्हें ये बताऊंगा कि avsar app पर हम ऑनलाइन हमारी सेट की परीक्षाएं कैसे दें। तो उसके लिए अब हम देखते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपकी जो avsar app है उसको ओपन करेंगे। यहाँ avsar app में एक बच्ची है मीनू, उसका जो लिंक है वो खुला हुआ है। जिसने भी आपकी अपनी जो avsar app है वो डाउनलोड की हुई है और उसमें अपने आप को इंस्टॉल किया हुआ है, वो उसको दोबारा से करने की ज़रूरत नहीं है। उसका जब वो ऐप को खोलेगा तो अपने आप इस तरह से निकल आएगा। लेकिन अगर किसी बच्चे ने अभी तक अपने आप को ऐप पर रजिस्टर नहीं किया है, उसके लिए हम देखें कैसे रजिस्टर्ड करेंगे, कैसे उसको। अब इसमें आप एक ही ऐप पर दो या तीन या उससे भी ज़्यादा स्टूडेंट्स को भी ऐड कर सकते हैं। अगर ऐप पर आप, आपके भाई बहन को पहले ऐड किया हुआ है तो आप अपने आप को भी ऐड कर सकते हैं। वो देखो कैसे करेंगे। अब ऐड स्टूडेंट है, वहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो हमारी avsar app का जो इंटरफेस है वो दोबारा वहीं से खुल जाएगा जहाँ से हम अपने आप को ऐड करते हैं, रजिस्टर्ड करते हैं। तो इसमें आप पहले अपने डिस्ट्रिक्ट को चूज़ करेंगे, फिर ब्लॉक को चूज़ करेंगे। ये सारी चीज़ें अगर आपको पता नहीं है तो आप अपने टीचर से पूछ सकते हैं। फिर अपने स्कूल को सिलेक्ट करेंगे, वो अपने स्कूल कोड से भी कर सकते हैं या स्कूल का नाम पढ़कर भी यहाँ पर कर सकते हैं। अगर आपको ये पता नहीं है तो आप अपने टीचर से भी पूछ सकते हैं।
उसके बाद आप अपनी क्लास को सिलेक्ट करेंगे, फिर अपना ना नेम है जो पूरी लिस्ट है आपकी, उस लिस्ट में से आप अपना नेम चूज़ करेंगे। उसके बाद है आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है, आप अपनी डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पर लिखेंगे दस। तो मैंने ये डेट ऑफ बर्थ लिख दी है। अगर डेट ऑफ बर्थ गलत दिखाता है तो आप अपने टीचर से भी पूछ सकते हैं। तो वो डेट ऑफ बर्थ जो यहाँ पे सही है वही डेट ऑफ बर्थ आप इसमें भरेंगे। अब डेट ऑफ बर्थ भरने के बाद आपका जो लिंक है वो खुल जाएगा। यहाँ पर आप एक्टिव सर्वे तो आपको पता ही है कैसे करते हैं। अब मैं बताऊंगा कि सेट एग्ज़ाम जो है वो आप कैसे देंगे। इसमें देखो नीचे टीवी शेड्यूल है, असेस असेसमेंट्स है, वीडियोस है, लर्निंग मटेरियल। हम हमने अब कहाँ पे टच करना है, किस पोर्शन को खोलना है, ये जो असेसमेंट्स जो दिया हुआ है यहाँ पे हम टच करेंगे। इसमें आपके सारे subjects English, EVS, Hindi, math सभी आ गए हैं। नीचे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपके जो सब्जेक्ट के अंदर जो आपके लेसन्स हैं वो भी नीचे दिए हुए हैं। The alert rabbit है, हरियाली तीज है, do your best, ये फिफ्थ क्लास का सिलेबस है। जैसे अगर हम पर्यावरण अध्ययन का निकालना है तो पर्यावरण अध्ययन के ऊपर टच करेंगे तो ये निकल आएगा नीचे। उसके बाद हिंदी है, फिर मैथ है। जहाँ पे भी हम टच करेंगे उससे रिलेटेड जो सिलेबस है, नीचे जो टेस्ट हैं, जो असेसमेंट टेस्ट हैं, वो सारे निकल आएंगे। अब देखेंगे हम कि हमारा जो सेट का एग्ज़ाम है वो कैसे दे पाएंगे। अब हमने जैसे पर्यावरण अध्ययन है वो वो अगर हमने देना है तो उसमें नीचे नीचे जाएंगे। यहाँ पे देखो बिल्कुल नीचे लिखा हुआ है सेट फरवरी 2021 बेस्ड ऑन दिसंबर सिलेबस। तो आप इसको टच करेंगे। टच करने के बाद यहाँ पे क्या दिख, दिखा रहा है, नो असेसमेंट्स अवेलेबल, क्योंकि अभी परीक्षाएं प्रारंभ नहीं हुई है। वो परीक्षा जो है वो आपकी जिस भी डेट की परीक्षा होगी उस डेट को सुबह आठ बजे से वो परीक्षा शुरू हो जाएगी। तो वो लगभग पूरा चौबीस घंटे वो परीक्षा चलेगी। आप कभी भी उसको खोलकर उस परीक्षा को attempt कर सकते हैं। तो चलो बच्चों, हम किसी दूसरे एग्ज़ाम को attempt करके देखते हैं कि सेट का जो एग्ज़ाम है वो हमें कैसे देना है।
अब हमने महात्मा गांधी जी महान कैसे बने वो जो हमारा लेसन है उसको टच किया। उसी तरह से जब हम आप सेट का एग्ज़ाम टच करेंगे तो जब आपका एग्ज़ाम शुरू हो जाएगा तो इस तरह का इंटरफेस दिखाया जाएगा। इसमें स्टार्ट क्विज, जहाँ पर दिखाया गया था कि नो असेसमेंट टेस्ट अवेलेबल, वहाँ पर ये जब ये शुरू हो जाएगा तो स्टार्ट क्विज आ जाएगा। आपको यहाँ स्टार्ट क्विज पे टच करना है, उसके बाद आपका जो एग्ज़ाम है वो खुल जाएगा। तो इसमें दस क्वेश्चन दिखाए गए हैं और वो जो आपका सेट एग्ज़ाम होगा उसमें जितने क्वेश्चन जिस क्लास के होंगे उतने ही क्वेश्चन उसमें दिखा देगा। अब देखते हैं कि एग्ज़ाम को attempt कैसे करना है। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है, कौन से शब्द में अनुस्वार लगा है? अनुस्वार क्या होता है आपको पता ही है, जो अपनी क्या होती है उसको बिंदी होती है उसको अनुस्वार बोलते हैं, और जो चंद्र बिंदु है वो अनुनासिक है। तो ये आप यहाँ पे देखिए, इसमें चार ऑप्शन दिए हुए मिलेंगे, क्योंकि ये एग्ज़ाम जो है आपका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होगा। तो इसमें मल्टीपल चॉइस है आपके पास, आपको एक चॉइस को चूज़ करना है, जो आपका बिल्कुल सही आंसर है उसके ऊपर आप टच कर देंगे। टच करने के बाद ये लॉक का चिन्ह यानी कि ताला, ऐसा चिन्ह आ जाएगा। इसका मतलब क्या हो गया, आपका जो आंसर है वो लॉक हो गया है। ये ज़रूरी नहीं है कि भाई आपने एक बार टच कर दिया आप दोबारा चेंज नहीं कर सकते, आप इसको ऐसे चेंज भी कर सकते हैं। जो भी ऑप्शन है ठीक है, एक ऑप्शन पे आपने लगा दिया और आपको लग रहा है कि ये ऑप्शन हमारा ठीक नहीं है, गलती से लग गया, तो आप वहाँ से हटाकर जो सही आंसर है उसके ऊपर टच करेंगे तो अपने आप वो लॉक वहाँ पर आ जाएगा। अब अगला क्वेश्चन है, गोलमेज सम्मेलन के लिए गांधी जी कहाँ गए? और जो आपका आंसर सही है उसके ऊपर आप टच करेंगे। टच करते ही जैसे लॉक का निशान देखो यहाँ पे आ गया। अदब कायदे से काम करना ही शिष्टाचार कहलाता है। वाक्य में शिष्ट शब्द का विलोम, विलोम आपको पता ही है, उल्टा होता है। क्या होता है इसमें आप चेक कर लें। चार ऑप्शन है, आचरण है, दुर्व्यवहार है, अशिष्ट है, सदाचार है। उस पर जो भी आंसर आपका ठीक लगेगा उसके ऊपर आप टच कर देंगे। तो इस तरह से आप आ, सारे क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे, बड़े आराम से पढ़ेंगे, क्योंकि काफ़ी टाइम है आपका। जो आपका एग्ज़ाम शुरू होगा उसके शुरू होने के बाद लगभग 24 घंटे तक आपका एग्ज़ाम चलेगा। आप कभी भी attempt कर सकते हैं, आपके पास टाइम काफ़ी है। तो पहले आप क्वेश्चन को बड़े ध्यान से, प्यार से इसको पढ़ेंगे, समझेंगे, फिर चारों ऑप्शंस को पढ़ेंगे कि जैसे देखिए अब फोर्थ क्वेश्चन है, पेंसिल के छोटी हो जाने पर गांधी जी क्या करते थे?
आपने क्वेश्चन पढ़ लिया, आंसर पढ़ेंगे, पेंसिल को फेंक देते थे। फिर अगला आंसर पढ़ेंगे, अगली चॉइस है जो दूसरी नई पेंसिल खरीदते थे, पेंसिल पर कागज़ की भोगली लाकर लगा लेते थे, लिखने के लिए पेन का प्रयोग करते थे। तो जो भी चार ऑप्शन में से एक है उसको आप टच कर लेंगे। उसके बाद है, बचपन में गांधी जी को किससे डर लगता था? चार ऑप्शन है, शेर से, अध्यापक से, अंधेरे से, बिजली से। उसके बाद जो ठीक है उस पर टच करेंगे, लॉक हो जाएगा। गांधी जी ने पहली चिट्ठी किसको लिखी थी? अपने पिताजी को, माताजी को, मित्रों को, भारत के वायसराय को। तो इसमें से आप चारों ऑप्शन है जो चारों ऑप्शनों को ध्यान से पढ़ेंगे और उस ऑप्शन में जो भी ऑप्शन आपको ठीक लगता है, अच्छा लगता है, सही लगता है, उसको आप टच करके उस ऑप्शन को लॉक कर देंगे कि भाई गांधी जी ने पहली चिट्ठी किसको लिखी थी? अपने पिताजी को, माताजी को, मित्र को, भारत के वायसराय को। तो इस पे आप टच करेंगे, भारत के वायसराय को। वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है। अब देखिए इसमें चार ऑप्शन दिए हुए हैं, अलग-अलग तरह से लिखा हुआ है। आशीर्वाद, आपको जो सही लगता है उसके ऊपर आप टच करेंगे। हुकूमत शब्द का अर्थ है, चार ऑप्शन है, आज्ञाकारी, शासन, आदेश, प्रतिज्ञा। इस पर जो सही है टच कर देंगे। फिर व्यक्ति अपने खालिस्तान बड़ा कहलाता है, ऐसा गांधी जी कहते थे। कपड़ों से, विचारों से, आदतों से या पैसों से, चार ऑप्शन है इसमें भी। गांधी जी ने किसे देखकर धोती पहनने का निर्णय, एक धोती पहनने का निर्णय लिया? बच्चों, बच्चे को, औरत को, अपने किसी दोस्त को, पड़ोसी को। तो इस तरह से आप सभी क्वेश्चन जो हैं उनको attempt कर लें, दोबारा चेक कर लें एक बार कि आपने सभी क्वेश्चन attempt कर लिए। दोबारा पढ़ भी सकते हैं आप उसको और अपने ऑप्शन को चेंज भी कर सकते हैं। तो सारे क्वेश्चन attempt करने के बाद आप बिल्कुल नीचे आएंगे, सबमिट असेसमेंट जो नीले कलर में नीचे लिखा हुआ है इस पर आप टच कर देंगे। टच करने के बाद आपका जो एग्ज़ाम जो आप दे रहे हैं वो आपका एग्ज़ाम पूरा हो जाएगा। अब आपको, आप नीचे देख सकते हैं, ऊपर देखो इसमें सौ परसेंट you scored कि भी आपने सारे क्वेश्चंस हैं वो सही बताए हैं। अगर सभी क्वेश्चन सही बताएंगे तो आपका रिजल्ट यहाँ पर सौ परसेंट दिखा देगा। और आप इसको चेक भी कर सकते हो, कोई क्वेश्चन गलत हो गया है तो उसको भी नीचे चेक कर सकते हैं। उसमें आपका, आपने जो ऑप्शन है जो उस जिसको टच किया था वो भी दिखाएगा और साथ में नीचे सही ऑप्शन भी दिखाएगा। तो इस तरह से आप अपने सेट के एग्ज़ाम को यहाँ पर पूरी अच्छी तरह से attempt कर सकते हैं। तरीका यही रहेगा जो तरीका अभी आपने इसमें, मैंने इसमें इसमें आपको दिखाया था। उसके बाद आप अपने रिज़ल्ट को दोबारा चेक भी कर सकते हैं। व्यू रिज़ल्ट पे टच करेंगे तो ये आपका रिज़ल्ट दोबारा आप इसको चेक कर सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, मुझे आशा है कि आपने इस एग्ज़ाम को कैसे देना है वो सीख लिया होगा। मेरी आपके लिए शुभकामनाएँ हैं कि आप एग्ज़ाम को बड़े ध्यान से अच्छी तरह से देंगे और इस एग्ज़ाम में, सेट के एग्ज़ाम में बड़े अच्छे नंबर प्राप्त करेंगे। ये एग्ज़ाम जो आपका मंथली एग्ज़ाम रहेगा, ये फाइनल एग्ज़ाम नहीं है, लेकिन फिर भी इसको आप आपने बड़ी ध्यान से देना है। इसके लिए आपके पास टाइम काफ़ी है और इसमें सभी क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़ के चार ऑप्शन मिलेंगे। फिर दोबारा बताता हूँ, चारों ऑप्शनों को बड़े ध्यान से पढ़ के एक ऑप्शन पे आपने टच करना है और उसको लॉक करके सभी क्वेश्चन को ऐसे ही attempt करके नीचे उसको सबमिट कर देना है। तो ठीक है बच्चों, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, ताकि इसी तरह की आने वाली जो वीडियोस हैं वो आपको पहले मिलती रहें। और इस प्रकार फिर आपके एग्ज़ाम के लिए शुभकामनाओं के साथ बाय बच्चों।